किसी भी व्यवसायी को आगे बढ़ने के लिए दो सपोर्ट पिलर्स चाहिए होते हैं, एक उसका अपना जुनून और दूसरा सरकार से मिली सहायता। भारत के पूर्व उप प्रधानमंत्री बाबू जगजीवन राम के जन्म दिवस के उपलक्ष्य में हमारे वर्तमान प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी ने लॉन्च किया Stand Up India. लेकिन क्या वाकई Stand Up India हमारे भारत को अपने पांव पर खड़ा कर सकता है? चलिए समझने की कोशिश करते हैं। Please welcome the author of the business books, the philanthropist, the big business expert, mister Sunil Kumar Gupta. नमस्कार सर, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
धन्यवाद।
प्लीज आइए। सुनील जी, अभी हाल फिलहाल हम लोगों ने बात की थी स्टार्टअप India के बारे में और अब एक नया जुमला आया है Stand Up India.
हम्म।
तो ये क्या कुछ नए नाम आते जा रहे हैं पुराने नामों की मार्केटिंग करके, या वाकई इनमें कुछ अलग है? क्योंकि जब हमने स्टार्टअप India के बारे में बात की थी, we actually realise कि वो पिछली चल रही स्कीम से या पिछली चल रही सुविधाओं से कुछ अलग है। Stand Up India में क्या है?
Stand Up India बहुत अच्छी स्कीम है जो लॉन्च की है। हमारे देश में लगभग 20 करोड़ एससी हैं और अगर हम महिलाओं की संख्या देखें तो महिला entrepreneur हमारे देश में सबसे कम है।
जी। हम्म हम्म।
उसके लिए यदि ग्लोबल एक संस्था है जिसका नाम है global inter entrepreneur development institute, उसके सर्वे के मुताबिक हम लोग सत्तरवें नंबर पे हैं, सेवेंटी नंबर पे हैं।
ओके। जी।
यूएस नंबर एक पे है, हम सत्तरवें नंबर पे हैं और सतहत्तर कंट्री का कुछ सर्वे हुआ है जिसमें पाकिस्तान सतहत्तरवें नंबर पे है,
हाँ हाँ। ओके, तो एक हिसाब से देखा जाए तो हम तो आखिर में ही हैं।
आखिर में ही है। इसका मतलब वुमेन entrepreneur हमारे देश में कम है और आधी जनसंख्या वुमेन की है और 20 करोड़ एससी जिसमें entrepreneur बहुत कम है।
हम्म। बिल्कुल। जी।
क्योंकि अभी तक क्या हुआ कि जो हमारे एससी भाई थे नौकरी की तरफ देखते रहे, क्योंकि इनके लिए एक रिजर्वेशन था, तो ये नौकरी ढूंढने में लगे रहते हैं, इतनी नौकरियां हैं ही नहीं।
हम्म। जी। जी।
उसी वजह से माननीय प्रधानमंत्री जी ने ये स्कीम लॉन्च की जिसका नाम रखा है Stand Up India, जो स्कीम खास तौर पे एससी भाइयों के लिए है और वीमेन के लिए है,
जी। ओके। जो entrepreneur बनना चाहेंगे।
जिससे कि वो जो लोग अभी तक जॉब ढूंढते थे, जॉब पाने के लिए घूमते थे, वो जॉब देने वाले बन जाएं,
जी। हम्म, जॉब गिवर हो जाएंगे वो।
जॉब सीकर से जॉब गिवर हो जाएं।
जी।
क्योंकि यदि एक व्यक्ति एक entrepreneur बनता है और एक एंटरप्राइज लगाता है तो वो एक साथ दो, चार, पाँच, दस या बीस लोगों को एम्प्लॉयमेंट भी देता है।
जी। बिल्कुल।
तो वो जो हमारे पास अनएम्प्लॉयड लोग हैं वो तभी उन्हें नौकरियां भी मिलेंगी जबकि वो उन्हें entrepreneur बनाया जाए।
हम्म हम्म।
तो entrepreneur बनाने के लिए स्कीम है जिसका नाम Stand Up India रखा है।
हम्म।
जैसे नाम से है कि ये लोग भी अपने पैरों पे खड़े हों, अपने एंटरप्राइज बनाएं, entrepreneur बने और खुद को भी काम पे लगाएं और साथ में बाकी लोगों को भी नौकरी दें।
Stand Up India है। जी। जी, यहाँ पे सुनील जी आपसे जानना चाहूंगी कि आखिर क्यों ये ज़रूरत है कि हमें क्यों ये कहना पड़ रहा है कि Stand Up India रहा है?
इसलिए कहना पड़ रहा है कि जो हमारे एससी भाई हैं और जो हमारी महिलाएं हैं, इनको entrepreneur बनाने के लिए कोई अपॉर्चुनिटी है ही नहीं है, क्योंकि उनको लोन देने वाला कोई नहीं है।
हम्म हम्म। हम्म हम्म।
इनको ट्रेनिंग देने वाला कोई नहीं है।
ये एक बहुत बड़ी दिक्कत सबके सामने आती है।
इनकी प्रोडक्ट की मार्केटिंग बहुत मुश्किल से होती है, इन्हें पता ही नहीं मार्केटिंग के लिए कहाँ जाना है। तो इसीलिए एक स्कीम निकाली गई Stand Up India.
हम्म। जी, क्योंकि अगर देखा जाए तो बहुत सारे ऐसे भाई और बहुत सारी महिलाएँ हैं, अगर हम देखें तो हमारी जनसंख्या के एक बहुत बड़े हिस्से को वो लोग बिलोंग करते हैं, तो इसीलिए ज़रूरी है कि वो भी अपने पाँव पे खड़े हों।
बहुत बड़े हिस्से को बिलोंग करते हैं। बिल्कुल।
आज हमने इसीलिए अपने साथ एक ऐसी मेहमान को बुलाया है जो कि इस ऐसे वर्ग से बिलोंग भी करती हैं, बट साथ में वो खुद एक महिला है और एक सक्सेसफुल entrepreneur है, तो उन्हें अपने साथ शुमार कर लेते हैं।
बिल्कुल।
दोस्तों, आज की हमारी जो मेहमान हमारे साथ स्टूडियो में आ रही हैं, आप न केवल एक महिला व्यवसायी हैं बल्कि आप समाज के एक कमज़ोर वर्ग से आती हैं, लेकिन आपने अपनी कड़ी मेहनत से ये साबित किया है कि आपके इरादे कमज़ोर नहीं, बेहद मजबूत हैं। She is the head of West Bengal for Dalit Indians Chamber of Commerce Industries. Please welcome Shrimati Munmun Biswas. नमस्कार जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
नमस्कार भावना जी।
नमस्कार।
नमस्कार।
प्लीज। तो मुनमुन जी, आपसे जो हमारी वार्ता शुरू हो तो मैं चाहूंगी कि सबसे पहले तो ये जान लिया जाए, हमारे दर्शकों को बताया जाए कि आप एक्चुअली क्या काम कर रही हैं, आप किस चीज़ के एंटरप्रेन्योरशिप के स्किल में आगे हैं।
जी। जी। मेरी बेसिक एजुकेशन, मेरी स्कूलिंग प्लस मेरी कॉलेज यहीं से हुई है, डीयू से हुई है।
दिल्ली से ही हुआ है। हम्म, हम्म।
जी जी, डीयू से ही हुई है। आ, उसके पश्चात मुझे कलकत्ता जाना पड़ा आ, मेरे फैमिली के साथ।
हम्म, हम्म।
आ, और मास्टर्स करने के बाद बात आ जाती है कि करियर में अब कहाँ जाना है, तो उसमें हमारे सामने दो रास्ते थे, एक शासन का और एक प्रशासन का।
हम्म। हाँ, जी।
लेकिन मेरा रुझान था कि मैं कुछ सोसाइटी के लिए करूं, जिसमें एंटरप्रेन्योरशिप मेरे माइंड में ऑलवेज था कि मैं डायरेक्ट लोगों के साथ अपना बिजनेस स्टार्ट करूं, जिसमें मैं डायरेक्ट लोगों को एम्प्लॉयमेंट जनरेशन कर सकूं।
ओके। हम्म, हम्म। जी।
फिर मैंने जो अपना कंपनी से जो मैंने स्टार्ट किया वो एक ऑनलाइन मार्केटिंग का है, that is in name of Indiloom.
हम्म। हम्म, हम्म। Okay.
So in that the concept is of making new products as well as जितना भी हमारे क्राफ्ट्स हैं all over state, not only of Jharkhand और not only of Bengal, from all over India, from north to from south, सारे स्टेट में जितने भी क्राफ्ट्स हैं उन सबको लेके उन सब का एक प्लेटफॉर्म हो जहाँ से हम उसको सेल कर सके through online as well as retail in brand of Indiloom.
ji. Okay. All over India में हमारे जितने स्टेट्स हैं। हम्म। हम्म। ji. जब हम ऐसे भाइयों की बात करते हैं या जब हम महिलाओं की बात करते हैं, उन्हें लोन मिलना थोड़ा सा मुश्किल होता है। मोदी साहब ने कुछ कहा है, आप लोगों को दिखाना चाहेंगे।
Stand Up India योजना के तहत 15 अगस्त को लाल किले से घोषणा की थी कि भारत की हर बैंक की ब्रांच अपने क्षेत्र में एक दलित को, और अगर वहां दलित बस्ती नहीं है तो आदिवासी को, और एक महिला को बैंक की तरफ से लोन देंगे।
तो आपको लगता है कि अब Stand Up India से वो जिस चुनौती की हम बात कर रहे हैं कि लोन नहीं मिलता, वो ख़त्म हो जाएगी?
बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी, क्योंकि एक बहुत अच्छी बात इस योजना में ये है कि जितने भी हमारे बैंक्स हैं उन सबके ब्रांचेस पूरे देश में फैली हुई हैं।
हम्म, हम्म।
तो वो ब्रांचें आइडेंटिफाई की गई हैं, लगभग सवा लाख कमर्शियल शेड्यूल बैंक की ब्रांचेस हमारे देश में हैं, जो कि निसंदेह अलग अलग क्षेत्रों में हैं।
ओके। बिल्कुल।
तो हर ब्रांच को हर ब्रांच को दो आदमी आइडेंटिफाई करने हैं कि उन्होंने पहले कोशिश करनी है कि पहले वो एससी हो, अगर उस क्षेत्र में एससी नहीं मिलते तो ट्राइबल हो, और एक महिला, इन दोनों को अपना नया उद्योग धंधा चालू करने के लिए लोन देना है, और वो लोन भी एक करोड़ तक का है।
हम्म, हम्म। हम्म। जी। हम्म, हम्म, हम्म। हम्म। जी।
अभी तक जितनी भी स्कीम थी, जो पहले एससी एसटी entrepreneur के लिए जो स्कीम थी, जो हमारे नेशनल कमीशंस बने हुए हैं और जो अपनी चैनलाइजिंग एजेंसी के थ्रू लोन बांटते हैं, उन लोन में जो टोटल लोन का अमाउंट होता है वो बहुत कम होता है।
जी। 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 हम्म।
या prime minister employment generation programme है हमारा, उसमें भी लोन अमाउंट कम है।
हम्म।
इसमें लोन अमाउंट एक करोड़ रखा हुआ है, जिससे कि वो एक अच्छा उद्योग धंधा चालू कर सकें और अपने साथ साथ बाकी लोगों को भी अपने उद्योग धंधा में लगा सकें।
ओके। हम्म। हम्म।
अब बैंकर को, मैनेजर को खुद जाके आइडेंटिफाई करने पड़ेंगे मुझे किसे लोन देना है।
बैंक आपके घर पे खुद चल के आएगा।
आपके घर के पास आएगा। तो जो मेन फाइनेंस की प्रॉब्लम थी, जो हमारे एससी भाइयों को और महिलाओं को खास तौर पे इन दोनों को लोन नहीं मिलता था, क्योंकि ना तो इनके पास कोई क्वालिटी सिक्योरिटी होती थी, ना इनके पास कोई सपोर्ट होती थी, तो इन दोनों कारणों से इनको लोन नहीं मिलता था।
हम्म। जी। हम्म। जी, बिल्कुल। हम्म।
इस स्कीम में इन्हीं दोनों को सिर्फ लोन मिलेगा, उन्हीं को फोकस किया गया।
जी, उन्हीं को फोकस किया गया है।
इसीलिए ये स्कीम जो है आज तक देश में जितनी भी स्कीम थी उनसे नई है और इनोवेटिव है।
हम्म। जी, तो ये कोई नया जुमला नहीं है।
बिल्कुल नहीं।
बिल्कुल नहीं है।
<laughs> मुनमुन जी, क्या आपने कभी इस तरह की किसी स्कीम का लाभ लिया है?
बिल्कुल बिल्कुल।
हम्म।
एक आईएफसीआई वेंचर कैपिटल होता है, तो वहाँ से मैंने 1.55 करोड़ का लोन लिया टू ग्रो माय बिजनेस।
जी, जी। हम्म, हम्म।
तो इसमें मैंने एक डिजिटल प्रिंटिंग यूनिट का सेटअप लगाया है।
ओके।
मेरे आईएफसीआई के इस लोन के बावजूद मैं बहुत ही शीघ्र एक और लोन के लिए करने वाली हूँ।
जी।
तीन चीज़ों को हम ध्यान रख रहे हैं स्टैंड अप India में।
हम्म, हम्म। जी।
एक ये ट्रेडिंग के लिए भी लोन दे रही है, जो इसको बहुत अलग करता है किसी भी दूसरे सेक्टर से।
जी।
अब तक जितने भी हमारे स्कीम्स चले हैं वो बेसिकली मैन्युफैक्चरिंग पे ही ज़्यादा से एम्फसाइज़ किया है उन्होंने।
हम्म, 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 हम्म,
लेकिन ये सर्विस और ये जो ट्रेडिंग को ये लोग मान्यता दे रहे हैं, ये एक बहुत बड़ी बात है, जिसमें हमारे जो ये ऑनलाइन पोर्टल्स ये जो जितने भी आजकल हमारे खुल सकते हैं, जिसमें महिलाओं का योगदान सबसे ज़्यादा आ सकता है, क्योंकि बिल्कुल, बिल्कुल वो घर बैठे इस चीज़ को वो लाभ ले सकते हैं, अपना बिजनेस स्टार्टअप कर सकते हैं।
हम्म। जी। हम्म। जी। और ये बहुत इजी भी है उनके लिए, घर बैठे आपको काम करना है। हम्म। हम्म।
मान लीजिए अब महिलाएं किचन को छोड़ के मॉडर्न India डेज़ में वो चाहे पापड़ से बोलिए, चाहे किचन का ही किसी चीज़ से बोलिए या ड्रेस बोलिए या कुछ कढ़ाई का बोलिए, वो कुछ किसी भी चीज़ का बिजनेस स्मॉल स्केल या बिगर उस इंडस्ट्री के उसमें कर सकती हैं।
जी। जी। जी।
तो ये एक बहुत ही अच्छा है Stand Up India का।
तो अब Stand Up India में इसका मतलब जितनी भी अब सुविधाएं अब लोगों को मिलने वाली है, ख़ासतौर पे जो हमारे एससी भाई हैं और जो हमारे वुमेन एंटरप्रेन्योर्स हैं जो आगे आना चाहती हैं, उनके लिए आयाम बहुत सारे खुले हैं।
बिल्कुल।
आपने जिक्र किया था कि जब हम लोग दलित भाइयों की बात करते हैं तो ज़्यादातर सबके जहन में यही आता है जो आपने कहा शासन या प्रशासन, यही आता है।
हम्म, जी, जी।
हमने बात की थी, हमारे सामने भी कुछ ऐसा आया, लेकिन कुछ और भी निकल के आया, उसके बारे में बात करना चाहेंगे। Please have a look.
इतने सारे एस सी एस टीज़ जब जॉब में ही चले जाते हैं, वो उनमें कैपेबिलिटी होती है बिजनेस करने की, but they are knowing not going that side because they are getting reservation. वो उस तरफ सोचते ही नहीं हैं, उनके पूरे वो सोचते ही नहीं हैं, जबकि वो बहुत अच्छा बिजनेस कर सकते हैं।
रिजर्व कैटेगरी अपने इंडियन सोशल सिस्टम में एक बड़ा हिस्सा है और ये लोगों को जैसे एस सी एस टी हुए उनको थोड़ा रिजर्वेशन की वजह से नौकरियों में फ़ायदा हुआ है, बट बिजनेस में ये लोग अभी भी बहुत कम संख्या में है, तो इनको बिजनेस में आना ज़रूरी है। अगर वो आएंगे तो मेन मेन स्ट्रीम जो है अपनी सोसाइटी की उसमें ये जुड़ जाएंगे और बिजनेस में भी ये तरक्की करेंगे। टैलेंट तो इनके पास भी होगा, लेकिन ये आगे नहीं आ पाते because of lack of communication.
मेरा नाम सुशांत महाराणा है, मैं उड़ीसा का रहने वाला हूँ। मेरे पापा कारपेंटर का काम करते हैं और मुझे भी बिजनेस करना है और मैं थोड़ा गरीब घर का हूँ और मुझे पता नहीं कैसे करते इस काम को, हाँ बिजनेस को कैसे करते हैं और सरकार से अगर हेल्प होगा तो बहुत अच्छा हो जाएगा मुझसे।
Business करना चाहते हैं but there is a lack of communication जिसकी हम बात कर रहे थे।
हम्म। देखिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट बात कही निधि ने पहले कि जो एससी भाई हैं उनके अंदर बहुत क्षमताएं हैं, लेकिन क्योंकि रिजर्वेशन पॉलिसी की वजह से उनका ध्यान सिर्फ नौकरी में रह जाता है।
जी। हम्म।
दूसरी बात जो राजेंद्र जी ने कही बहुत अच्छी कही, टोटल जनसंख्या में इनकी जो जो हमारे एससी भाई हैं वो भी एक अच्छी खासी संख्या में हैं।
हम्म। जी। जी।
जब तक वो मेन स्ट्रीम में नहीं आएंगे, जब तक देश आगे नहीं बढ़ सकता।
हम्म। बिल्कुल।
और वो भाई जिनके अंदर क्षमताएं भी हैं वो क्यों ना आगे आएं।
हम्म।
तो उनके लिए उनके लिए पहले कोई स्कीम थी बहुत सारी, जैसे मैं बता रहा हूँ नेशनल कमीशन है, लेकिन उनमें लोन अमाउंट बहुत कम है, उनमें गारंटी देनी पड़ती है।
ज़रूरी है। जी, जी। हम्म।
जो स्कीम ड्राफ्टेड है वो इतनी पुरानी ड्राफ्टेड हैं, उनमें हमारे ब्यूरोक्रेटिक सेटअप ने उन
हम्म।
जी।
स्कीम को ड्राफ्टिंग में इतना ख़राब कर दिया गया है कि उसमें जो सचमुच जिन्हें लोन चाहिए उन्हें लोन नहीं मिलता, उन्हें
नहीं मिलता।
और गलत लोग
लोन
आप अप्लाई भी करने जाएंगे तो वो इतना टीडियस जॉब है कि वो
फ़ायदा उठा रहे हैं।
टीडीएस जॉब
कर नहीं सकते हैं।
ओह my God!
और उसमें लोन ब्रोकर के थ्रू करना पड़ता है, उसमें सैकड़ों तरह की समस्याएं हैं।
हम्म।
तो अब जो स्कीम बन रही है, अब स्कीम बिल्कुल अलग बन रही है, इनोवेटिव बन रही है, इस आइडिया के साथ बन रही है कि हमने एससी भाइयों को entrepreneur बनाना है, हमने महिलाओं को entrepreneur बनाना है, और आज के सिनेरियो को देखते हुए लोन अमाउंट का क्वांटम रखा गया।
हम्म। बिल्कुल।
हम्म।
जैसे तीसरे सज्जन थे, उन्होंने बोला कि जी मैं ऐसे बिलोंग करता हूँ, मैं करना चाहता हूँ, इन्हीं के लिए स्कीम है, मैंने बताना चाहूँगा।
हम्म। हम्म,
हम्म।
इन्हें तुरंत
मतलब करना चाहते हैं बट उनको पहले से अभी कम्युनिकेशन मिल ही नहीं पा रहा था।
उनको तुरंत आपका प्रोग्राम देख के तुरंत जाना चाहिए बैंक के पास, नियरेस्ट ब्रांच के पास, और बोलना चाहिए मैं ये उद्योग करना चाहता हूँ, या मैं ये ट्रेडिंग इंडस्ट्री लगाना चाहता हूँ, या ट्रेडिंग करना चाहता
जी।
हम्म।
हूँ, या सर्विस इंडस्ट्री लगाना चाहता हूँ,
हम्म।
हम्म।
और मेरे को लोन चाहिए,
हाँ।
हम्म।
कितना लोन चाहिए, पूरी स्कीम लेके जाना चाहिए। और पूरी स्कीम इनके पास नहीं है तो इसके लिए एक दलित इंडियन चैम्बर ऑफ कॉमर्स है, वो उनकी मदद करता है, उनको बताता है कि कैसे प्रोजेक्ट बनाना है, कैसे कंप्लीट चीज़ें करनी है, वो भी उनकी मदद करता है।
जी। जी। हाँ, हाँ। आगे बढ़ने से पहले आप लोगों को कुछ दिखाना चाहेंगे।
मैं काफ़ी टाइम से मेकअप का काम करता हूँ और मैं अपना स्टूडियो खोलना चाहता हूँ, लेकिन मुझे समझ नहीं आता कि मैं पैसे कहाँ से लेके आऊँ।
सर मेरे पास बिजनेस आइडिया बहुत तगड़ा है, पर क्या करूँ, कहाँ जाऊँ, कुछ समझ नहीं आता।
गवर्नमेंट का इनिशिएटिव आई थिंक ऐसा होना चाहिए कि आप इंडस्ट्री पे फोकस करें और उसके हिसाब से सेमिनार ऑर्गेनाइज करें और सबको इन्फॉर्म करें।
एमएसएमई इंडस्ट्री जो डालता है उनको प्रॉपर नॉलेज भी नहीं रहता कि भाई हमको फाइनेंस कहाँ से मिलेगा, कितना मिलेगा और हम क्या करें तो हमको ये फाइनेंस जैसे प्रॉपर चैनल थ्रू मिले।
तो ये एक दिक्कत हर किसी के सामने आ सकती है जब एक दलित आगे बढ़ते हैं entrepreneur बनने के लिए, तो क्या उनके लिए कुछ ऐसे सेमिनार्स ऑर्गेनाइज हो सकते हैं या ऐसा कोई एक इंस्टीट्यूशनल स्ट्रक्चर है जहां से उन्हें पता चल सके कि अगर मुझे लोन लेना है तो मुझे ये करना है और अपनी इंडस्ट्री को एक्सेल करना है तो ये करना है, ऐसा कुछ हो सकता है?
बिल्कुल ऐसा है, क्योंकि आप देखिए जितनी भी हमारी इंडस्ट्री लगती है सबके चैम्बर्स बने हुए हैं।
अच्छा।
जैसे एसोचैम है वो सारी इंडस्ट्री को प्रमोट करता है, सीआईआई है वो सारी इंडस्ट्री को प्रमोट करता है, पीएचडी चैम्बर ऑफ कॉमर्स है वो सारी इंडस्ट्री को प्रमोट करता है।
हम्म, हम्म। जी, जी। हम्म, हम्म। जी।
इसी प्रकार से एक दलित इंडियन चैम्बर ऑफ कॉमर्स है जो कि दलित भाइयों को, जो भी हमारे एससी भाई हैं, जब भी वो इंडस्ट्री लगाते हैं तो उनको पूरी मदद करता है, उनको प्रोजेक्ट कैसे बनाना है, उनको कैसे प्रोजेक्ट पेश करना है, उन्हें फाइनेंस कहाँ से मिलेगा, उनकी मार्केटिंग नीड्स क्या हैं, मार्केटिंग नीड कैसे पूरी हो सकती है।
हम्म, हम्म। जी। ओके। Very nice.
और साथ ही सरकार भी हमारी बहुत सारी सेमिनार करती रहती है साथ में, और हमारे इसके लिए इंस्टीट्यूशंस बने हुए हैं, जैसे जैसे निस्बुड है, ऐसे बहुत सारे इंस्टीट्यूशन हैं जो कि इस चीज़ के लिए अवेयरनेस के लिए कॉन्फ्रेंस भी करते हैं और साथ में ट्रेनिंग प्रोग्राम भी ऑर्गेनाइज करते हैं।
हम्म, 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 हम्म। जी। हाँ, हाँ। ओके, तो उन्हें ट्रेन भी किया जाता है साथ में।
उन्हें ट्रेन भी किया जाता है। और जो ये Stand Up India है, इस Stand Up India में उनको ट्रेन भी किया जाएगा, उनको फाइनेंस भी दिलवाया जाएगा जैसे मैंने बताया, और उनकी मार्केटिंग का भी ख्याल रखा जाएगा कि कैसे वो मार्केट करेंगे।
वेरी नाइस। हम्म। जी। हाँ, तो हर दिक्कत जो उन्हें एक entrepreneur बनने के लिए आ सकती है उसे पूरा किया जाएगा।
ये एक हाँ कॉम्पोजिट कॉम्पोजिट पैकेज है।
हाँ, बिल्कुल।
और जो Dalit Indian chamber of commerce है, ये बहुत तेज़ी से उभर के आगे आ रहा है, इसके मेंबर्स भी बढ़ते जा रहे हैं और ये हमारे एससी भाइयों की बहुत मदद कर रहा है, जैसे सारे चैम्बर करते हैं।
जी। हम्म। अ, मुनमुन जी, आप भी इस Dalit Indian chamber of commerce के साथ जुड़ी हुई हैं, पूरे वेस्ट बंगाल को आप हेड करती हैं, तो हमें बताइए किस तरह से ये डिक्की प्रैक्टिकली काम करता है?
ये Stand Up India का जो ये प्रोग्राम है, इसमें D I C C I Dalit Indian chamber of commerce एक पार्टनर के रूप में काम कर रहा है।
जी।
ये सिडबी, नाबार्ड और Dalit Indian chamber of commerce आप बोल सकते हैं, ये सभी मिलके इस चीज़ को दूर दूर तक फैला रहे हैं। हमारे गांव में, हमारे इंटरनल डिफरेंट रीजन्स पार्ट्स में फैला रहे हैं।
जी, आप अवेयरनेस प्रोग्राम भी कर रहे हैं आप लोग?
हम लोग डिस्ट्रिक्ट लेवल में जा रहे हैं।
हम्म, हम्म।
ये Stand Up India में हमारा डीपीआर से लेके हम अगर क्या बिजनेस करना चाहते हैं उसका भी आइडेंटिफिकेशन का प्लानिंग है।
हम्म, हम्म। ओके, सो वो आपका स्किल को भी पहचानते हैं। हाँ।
इसमें आपके एकदम शुरुआत से आप क्या करना चाहते हैं एज अ entrepreneur, आपका रुझान किस तरफ है, आपसे वो पहले जानेंगे।
हम्म।
उसके बाद आपके स्किल को पहचानने के बाद आपके पास कितनी क्षमता है, कितना फाइनेंशियल बैकग्राउंड है, क्या फाइनेंसेस आपको चाहिए, किस तरीके से आपको डीपीआर अपना तैयार करना है, पूरा हैंड होल्डिंग प्लस आप टैक्सेस किस तरीके से कर रहे हैं, टैक्सेस में आप लोगों को नॉलेज है कि नहीं है, वो पूरा का पूरा एक कंपोजिट हैंड होल्डिंग ये Stand Up India दे रहा है।
हम्म। जी। ओके। हाँ, हाँ। राइट। अ, सुनील जी, जब इस तरह के चेम्बर्स कुछ सामने आते हैं जो कि हमारे जो व्यवसायी हैं उनको हर तरह की नॉलेज देते हैं एंटरप्रेन्योरशिप की, साथ में उन्हें टैक्सेशन के बारे में भी अवेयरनेस दी जाती है, तो इस टैक्सेशन में क्या कुछ उन्हें रियायत भी दी जाती है?
नहीं, रियायत तो अलग अलग scheme government time to time निकालती रहती है।
ओके।
जैसे स्टार्टअप India की स्कीम हुई तो उसमें उनको रियायत थी। देखिए, गवर्नमेंट जो स्कीम बनाती है, गवर्नमेंट तय करती है कि क्या क्या बेनिफिट आपको मिलेंगे।
जी।
यदि टैक्सेशन के बेनिफिट आपको दे रहे हैं तो उसका बजट में प्रोविज़न करना पड़ता है, और वो जब प्रोविज़न होते हैं उसके बाद आपको जो हमारे चैम्बर्स होते हैं ये किसी तरह की छूट को तय नहीं कर सकते कि क्या छूट मिलेगी नहीं मिलेगी।
हाँ, हाँ। हम्म।
ये सिर्फ लॉ को बता सकते हैं कि हमारे देश के कानून के मुताबिक आपको कितना टैक्स किस मद में और किस समय पे देना है।
हम्म। जी। जी, और ये भी बहुत बड़ी बात है क्योंकि ये नॉलेज नहीं हो पाती है तो उस वजह से उन्हें काम करने में दिक्कत आ
बिल्कुल ठीक बात है।
बिल्कुल, अगर आपको बिजनेस करना है तो आपको ये टैक्सेशन, एक चार्टर्ड अकाउंटेंट की ज़रूरत, इन सब का आपको नॉलेज होना चाहिए।
सकती है। हाँ। बिल्कुल, ये होना बहुत ज़रूरी है। अगर हम Stand Up India की बात करें, अगर कोई व्यक्ति इस स्कीम का लाभ उठाना चाहता है तो सबसे पहले तो वो ये जानना चाहेगा कि लाभ क्या-क्या है, तो वो हम चाहेंगे कि आप उस पर रोशनी ज़रूर डालें।
हाँ हाँ, ये पहली स्कीम है जिसमें कि जो लोन आपको मिल रहा है जो 10 लाख से लेकर के 1 करोड़ तक का लोन है।
हम्म हम्म।
वो लोन में आपको कोई भी कोलेटरल सिक्योरिटी नहीं देनी। दूसरी बात, गवर्नमेंट ने क्या किया है इस स्कीम में कि इसमें सिडबी को दस हज़ार करोड़ से एक फंड बनाया गया है जो कि इसको जो भी रीफाइनेंस का काम करेगा, जो भी ब्रांचेस हमारे को लोन देंगी तो वो जो लोन देगी उसको रीफाइनेंस के लिए वो सिडबी से बैंक मदद ले सकते हैं।
हम्म
वो दस हज़ार करोड़ के कॉर्पस से बनाई गई है।
वेरी नाइस।
साथ में ही पाँच हज़ार करोड़ से नेशनल क्रेडिट गारंटी कंपनी बनाई है मिनिस्ट्री ने, जो कि आपको जो भी बैंक उनको फाइनेंस करेगा उनको गारंटी देगी।
हम्म।
तो एक तरह से ये जो योजना है ये सिडबी नाबार्ड के सहयोग से पूरी लॉन्च हो रही है।
हम्म।
इस स्कीम में पहली बार ऐसा भी प्रोविज़न रखा गया है कि जब बैंक आइडेंटिफाई करेगा किसी भी entrepreneur को तो उस entrepreneur की पूरी मदद भी करेगा वो।
जी।
और साथ में बैंकर्स को ये इंस्ट्रक्शन दी गई है कि जब भी आप Stand Up India पे लोन देंगे तो उनसे ब्याज की दर सबसे कम लेंगे, जो भी आपके बैंक का बेस रेट है उस पर उनको देंगे।
हम्म। जी। हम्म हम्म।
साथ ही जो आपकी रीपेमेंट है वो पाँच से सात साल की होगी।
जी।
एक इसमें विशेष बात यह भी की गई है कि आपका जो लोन वापसी का पैटर्न होगा उसको जो हमारी क्रेडिट रेटिंग एजेंसीज हैं वो भी मॉनिटर करेंगी, जिससे कि आपको क्रेडिट रेटिंग दी जा सके।
हम्म हम्म। जी। ओके।
उसका एक एडवांटेज ये होगा कि जब आप पहली बार Stand Up India योजना से लोन ले लेंगे और उसकी अच्छी तरीके से वापसी कर देंगे तो आपकी क्रेडिट रेटिंग बहुत अच्छी हो जाएगी और आपके मार्क्स अच्छे हो जाएंगे, तो आपको दोबारा कभी लोन लेने में किसी भी बैंकर से, हाँ, किसी भी बैंकर के पास आप जाएंगे तो उनका आपको दिक्कत नहीं होगी।
हम्म हम्म। हम्म। तो वहाँ आपको सहूलत हो जाएगी। तो सब कुछ पहले से निर्धारित है, तो इस वजह से जो अब हमारे जो लोग दलित भाई हैं या हम जो वुमेन हैं वो entrepreneur अगर बनना चाहती हैं तो उनके लिए एक अपॉर्चुनिटी अच्छे तरीके से उनके सामने है।
हाँ। हाँ। बिल्कुल।
मुनमुन जी, आपसे जानना चाहेंगे कि जब लोग आप लोगों के पास अप्रोच करते हैं, बिकॉज बीइंग अ चैम्बर आप लोगों का काम है सब लोगों को बताना कि ये स्कीम है, ये ये आप लोगों को लाभ मिलेंगे, लोग आते हैं आपके पास, अप्रोच कर रहे हैं?
जी। जी। हम्म। बिल्कुल, बिल्कुल, लोग आते हैं, अप्रोच करते हैं, लेकिन अगर अभी अप्रोच नहीं भी कर रहे हैं, ये हमारी ड्यूटी बनती है, इसको हम लोगों तक लेके जाएं।
और अब वक्त हो गया है आपके सवालों के जवाब देने का, तो पहले सवाल लेते हैं ईमेल के। पहला सवाल हमारे पास ये आया है चंडीगढ़ से, वृहंत जी हैं। आप जानना चाहते हैं कि क्या आईईसी कोड को ऑनलाइन अप्लाई किया जा सकता है?
अ, बिल्कुल ठीक बात है बृहन जी, मैं बताना चाहूँगा कि आईईसी कोड को ऑनलाइन ही अप्लाई कर सकते हैं सिर्फ, जिसकी वेबसाइट है D G F T dot G O V dot in.
अच्छा। Satyam ji Bihar से हैं और आप पूछते हैं क्या आप अपनी बेटी के नाम से कंपनी बना सकते हैं?
सत्यम जी, आप अपनी बेटी के नाम से कंपनी ज़रूर बना सकते हैं, लेकिन आपको ये ध्यान रखना पड़ेगा, आपको एमसीए के पोर्टल पे जाके देख लेना चाहिए कि उस नाम से कोई और कंपनी एग्जिस्ट तो नहीं करती। साथ में आपको अपनी बेटी के नाम के बाद कोई और एक शब्द लगाना पड़ेगा जो आप एक्टिविटी करना चाहते हैं, जो आपकी इंडस्ट्री है।
हम्म ओके।
बस ये दो बातों का ध्यान रखना है और आप बेटी के नाम से बिल्कुल बना सकते हैं।
हम्म। और अब सवाल वो जो ऑडियो के माध्यम से हमारे पास आए हैं।
मैं प्रवीण पांडे बोल रहा हूँ, मैं मुंबई में रह रहा हूँ। मेरा क्वेश्चन ये है कि मेरा छोटा सा बिजनेस है, मैं पेपर गुड्स में डील करता हूँ। क्या मुद्रा मेरी हेल्प कर सकती है? Thank you.
मुद्रा बिल्कुल इनकी हेल्प कर सकती है, बल्कि मुद्रा योजना इन्हीं लोगों के लिए बनी हुई है।
हेलो मैं शिखा बोल रही हूँ दिल्ली से। मैंने अभी एक I T R file किया था, वो गलत चला गया, तो क्या मैं रिवाइज भेज सकती हूँ?
रिवाइज किया जा सकता है, उसमें एक ही शर्त है, आपने ओरिजिनल आईटीआर टाइम पे फाइल की हो।
ओके।
अगर ओरिजिनल आईटीआर टाइम पे फाइल की है तो आप उसे बिल्कुल रिवाइज कर सकते हैं।
जी। आ, मुनमुन जी आपसे जानना चाहेंगे कि जब हम Stand Up India की इन स्कीम्स की बात करते हैं जिसका लाभ हमारे सभी जो एससी भाई हैं या महिलाएं हैं वो इसका लाभ उठाना चाहते हैं, तो सबसे ईजीएस्ट तरीका क्या है जिससे उन्हें इसका बेनिफिट मिल सके?
बताइए। सबसे ईजीएस्ट तरीका जो आपने पूछा वो है stand up Mitra dot in को आप पोर्टल को खोलिए।
जी। ओके।
मात्र आठ आ, सवाल हैं जिसके थ्रू आप अपने एप्लीकेशन तक पहुंच सकती हैं। आप क्या करना चाहती हैं, आपका कंपनी का नाम या आपकी कोई क्वेरीज हो या कोई क्वेश्चंस हो, आप सब तरीके के उसमें आंसर्स ले सकती हैं इंस्टेंटली।
ओके। हम्म, हम्म। हम्म।
अगर आप अप्लाई भी करती हैं तो उसमें अगर आप टेन टू फिफ्टीन लाख का अगर आप लोन लेती हैं तो उसमें विद इन टू वीक्स में आपको रिप्लाई मिलेगा।
जी।
अगर उससे ज़्यादा का पच्चीस लाख तक का लोन लेती हैं तो फिर वो तीन वीक में आपको उसका रिप्लाई मिल जाएगा।
हम्म, हम्म।
अगर आप 25 लाख से ऊपर का लोन के लिए आप अप्लाई करती हैं तो आपको विद इन सिक्स वीक्स में आपको उसका रिप्लाई मिलेगा। इन केस अगर आपको रिप्लाई नहीं मिलता है तो वहाँ पे ग्रीवेंस सेल है, उस पर आप अपने बारे में लिखिए आपके साथ जो हुआ है उसका आपको तुरंत से तुरंत रिप्लाई मिलेगा।
हम्म, हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। मतलब रिप्लाई मिलेगा ज़रूर।
बिल्कुल मिलेगा।
<laughs> जी, अब वो वक्त आ गया है जब हमारे सभी दर्शक आपके बिजनेस मंत्र के इंतजार में हैं। प्लीज।
मैं आज के लिए कहना चाहूँगा, high expectation and positive effort is key to success.
और जब ये दोनों चीज़ें मिल जाती हैं तो हमारी तरक्की को कोई भी नहीं रोक सकता।
कोई नहीं रोक सकता।
और मुनमुन जी, अब हम लोग आ गए हैं उस खास सेगमेंट में जो कि है शिल्पा भावना स्पेशल। हालांकि हमेशा ये एक रैपिड फायर रहता है, हम अपने गेस्ट से कुछ सवाल पूछते हैं और आपको हम समय बिल्कुल नहीं देते और आपको बहुत जल्दी जल्दी उसके जवाब देने होते हैं।
ओके।
हालांकि समय हम आपको आज भी नहीं देने वाले, लेकिन इसमें ट्विस्ट ये है कि आज हम लोग करेंगे एक स्वॉट एनालिसिस, क्योंकि आप समाज के एक ऐसे सेक्शन को रिप्रेजेंट करती हैं, चाहे हम एससी भाइयों की बात करें या हम महिलाओं की बात करें, जिन्हें समाज की मुख्य धारा से अभी जोड़ने की ज़रूरत है। तो हम चाहेंगे कि आप हमारे लिए पहचानें कि उनकी स्ट्रेंथ, वीकनेस, अपॉर्चुनिटीज़ और थ्रेट क्या है। तो शुरू करते हैं।
बिल्कुल।
सबसे पहले स्वॉट एनालिसिस का पहला एस, स्ट्रेंथ। आपको क्या लगता है जो हमारे ये सेक्शन है उसकी क्या स्ट्रेंथ है?
मेहनत,
वीकनेस, सबसे बड़ी अपॉर्चुनिटी कौन सी है उनके सामने?
नौकरी, Stand Up India.
और थ्रेट?
नहीं, अभी कोई थ्रेट मुझे नहीं लगता और है after this stand up India. अगर हम इसका सही से उपयोग करें अपने लाइफ को चेंज कर सकते हैं।
जी। जी, तो इसका मतलब हमारे सामने चुनौती कोई नहीं है, अवसर ही अवसर है और वो Stand Up India के
अवसर है।
बिल्कुल।
थ्रू है। So thank you so much Munmun ji, आपने बहुत अच्छे से गेम खेला और मेरे पास आपके लिए कुछ खास है। दोस्तों, जाने से पहले ज़रूर कहना चाहूँगी कि ऊपर वाले से कभी ये दुआ मत कीजिए कि हमारे कामयाबी के रास्ते को आसान बनाए, बल्कि ये दुआ कीजिए कि हमें और बेहतर बनाए, ताकि हम कामयाबी तक पहुँचने वाले हर रास्ते को खुद आसान बना सकें। और जिस दिन हम उस बेहतरी को पा लेंगे, उस दिन कोई भी चुनौती हमारे सामने टिक नहीं पाएगी। तो बस अच्छे से और बेहतर बनने का प्रयास करते रहिए और शिल्पा भावना को आज के लिए इजाज़त दीजिए। अगली बार फिर होगी आपसे मुलाकात। Thank you so much. जय हिंद।
Big Business Ideas.